जय हिंद फ्रेंड्स। तो हम आप लोगों की BEd 2nd semester का जो आप लोगों का environmental education का क्वेश्चन पेपर होने वाला है, उसके हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए लेकर आए हैं, जो आपके 2023-24 परीक्षा के लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण हैं। यहाँ पर हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी साथ में डिस्कस करेंगे जो आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट हैं। तो आपको ये पूरी जो वीडियो है देखनी है एग्ज़ाम से पहले, क्योंकि अब आपके पास ज़्यादा एग्ज़ाम के लिए समय नहीं रह गया है, 12 से 13 घंटे ही आपके पास आपके एग्ज़ाम के लिए। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा और साथ में अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ में वीडियो को भी लाइक कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो यहाँ पर हम लोग जो है BEd part first second semester examination 2023-24 का जो environmental education का पेपर होने वाला है, उसके लिए हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ का अर्थ है, डब्ल्यू एच ओ मीन्स। तो डब्ल्यू का मतलब होता है वर्ल्ड, एच का मतलब हेल्थ, ओ का मतलब ऑर्गेनाइजेशन, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो यहाँ पर आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा? तो आंसर ए वाला आपका करेक्ट हो जाएगा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। नेक्स्ट है the author of practical plant ecology. Practical plant ecology के लेखक हैं। तो यहाँ पर इसके लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक आपके हैं ए जी टांसले। क्या है? ए जी टांसले। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी वाला करेक्ट हो जाएगा। कौन सा करेक्ट हो जाएगा? Option D. नेक्स्ट है environment refers to the sum total of conditions which surround man at a given point in space and time, who said. मनुष्य एक विशेष स्थान पर विशेष समय पर जिन संपूर्ण परिस्थितियों से घिरा हुआ है उसे पर्यावरण कहते हैं, किसने कहा? तो ये किसने कहा था? तो ये कहा था डॉक्टर सी सी पार्क ने। किसने कहा था? डॉक्टर सी सी पार्क ने। नेक्स्ट है स्टोकोल्स वाज। स्टोकोल्स थे एक, तो स्टोकोल्स एक थे साइकोलॉजिस्ट, मनोवैज्ञानिक, एजुकेशनिस्ट, शिक्षा शास्त्री, नेचुरलिस्ट, प्रकृतिवादी, नेचुरलिस्ट। इसको क्या कहते हैं? नेचुरलिस्ट यानी कि प्रकृतिवादी। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका जो है करेक्ट हो जाएगा सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, प्रकृतिवादी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? The term ecosystem applies to the any system composed of physical, chemical and biological process within a space time until of any magnitude, who said. परितंत्र का अर्थ होता है किसी प्रणाली तंत्र की भौतिक, रासायनिक एवं जैविक जैविक प्रक्रियाएं जो विशेष जीवधारी स्थान तथा समय में इकाई के रूप में होती हैं, किसने कहा था? ये आपको यहाँ पर बताना है। तो ये किसने कहा था? तो ये लिंडरसैन, लिंडरमैन ने कहा था। ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है the word ecosystem was used first time, शब्द इकोसिस्टम का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया। तो वर्ड जो है इकोसिस्टम का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो ये टेंसले द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the ecosystem was well grounded by, परितंत्र का प्रतिपादन किया गया। तो किसके द्वारा किया गया? तो ये टेंसले के द्वारा ही किया गया था। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है macro consumers is divided in part, वृहत गुरु उपभोक्ता को बांटा गया है, कितने भागों में बांटा गया है ये आपसे पूछा गया है। तो इसे कितने भागों में बांटा गया है? तो इसे तीन भागों में बांटा गया। कितने भागों में? तीन भागों में बांटा गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the biomass is called the organisation of below, निम्न संगठन को जीव भार कहा जाता है, यानी किसको यहाँ पर जीव भार कहा जाता है? तो यहाँ पर कहा जाता है प्रोड्यूसर, कंज्यूमर्स एंड डीकम्पोजर्स को हम लोग जो है जीव भार कहा जाता है। उत्पादक, उपभोक्ता एवं अपघटक को जीव भार कहा जाता है। नेक्स्ट है the example of artificial ecosystem, कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है। ये आपको बताना है कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण क्या है। तो ये है एक्वेरियम। क्या है? एक्वारियम है। क्या है? एक्वारियम। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका सी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है the earth environment conference was organised in Brazil. तो यहाँ पर ब्राज़ील में सर्वप्रथम पर्यावरण सम्मेलन कब हुआ था? तो ये कब हुआ था? तो ये आपका हुआ था, तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका जो आयोजन हुआ था वो आप लोगों का तीन जून से लेकर चौदह जून तक हुआ था। लेकिन यहाँ पर हमको फिक्स डेट यहाँ पर बतानी है, तो यहाँ पर हम लोग पाँच जून कर लेंगे, शुरुआत कर लेंगे पाँच जून से ही हम लोग कर लेंगे। अगर लास्ट होता तो एक बार सोचा जाता कि चौदह जून कर देते, लेकिन शुरुआत में पाँच जून है। वैसे ये शुरू हुआ था तीन जून दो उन्नीस सौ बानवे से लेकर चौदह जून उन्नीस सौ बानवे तक चला था, तो यहाँ पर पाँच जून उन्नीस सौ बानवे हम लोग कर लेंगे। सोर्स ऑफ मैरीन वाटर, खारा पानी का स्रोत है। तो यहाँ पर आपको खारा पानी का स्रोत बताना है। तो खारे पानी का स्रोत आपको पता होगा समुद्र है सबसे ज़्यादा खारे पानी का स्रोत। तो ऑप्शन यहाँ पर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है the source of fresh water is, यानी कि साफ पानी का स्रोत है। तो साफ पानी का स्रोत है समुद्र, महासागर, ए और बी दोनों, हैंड पाइप। तो यहाँ पर साफ पानी का जो स्रोत है वो है हैंड पाइप। यहाँ पर ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टीन, पारिस्थितिकी तंत्र है। तो पारिस्थितिकी तंत्र है क्लोज सिस्टम है, ओपन सिस्टम है, बंद तंत्र है, खुला तंत्र है, ए एंड बी बहुत, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। क्या हो जाएगा? ए और बी दोनों। ऑप्शन यहाँ पर चौदह का आपका कौन सा हो जाएगा? चौदह का सी हो जाएगा। नेक्स्ट है state of cognitive aims are, ज्ञानात्मक उद्देश्यों के स्तर हैं, ये आपको बताने हैं। तो यहाँ पर तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या है? Stage of cognitive aims are. तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सिक्स। कितने हैं? छः हैं ऑप्शन। यहाँ पर जो आपका करेक्ट हो जाएगा वो डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है according to Vidharth type of environmental aims, Vidharth के अनुसार पर्यावरणीय उद्देश्यों के प्रकार हैं। तो ये कितने प्रकार हैं? तो ये टोटल पांच प्रकार हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन जो आपका करेक्ट हो जाएगा वो डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है full form of U N E P. U N E P का आपको यहाँ पर फुल फॉर्म बताना है। इसका फुल फॉर्म है United Nations Environmental Programme. Option यहाँ पर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। कौन सा करेक्ट हो जाएगा? Option A. नेक्स्ट है the lithosphere part of the earth is about, पृथ्वी का स्थल मंडल भाग है लगभग। तो पृथ्वी का स्थल मंडल जो भाग है लगभग उनतीस परसेंट है। कितना है? उनतीस परसेंट है। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है the environment is everything that affects the individual except genes who said. व्यक्ति के वंशा वंशानुक्रम के अतिरिक्त वह सब कुछ पर्यावरण माना जाता है जो उसे प्रभावित करता है, किसने कहा था? तो ये किसने कहा था? तो ये अंश टैसी ने कहा था। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका डी वाला करेक्ट हो जाएगा, अंश टैसी। स्कोप ऑफ एनवायरनमेंट is, पर्यावरण का क्षेत्र है। तो यहाँ पर पर्यावरण का क्षेत्र है ब्रॉड यानी कि विस्तृत है। क्या है? विस्तृत है। नेक्स्ट है D D is D T, जो डी डी टी है वो क्या है? तो डी डी टी क्या है? तो डी डी टी एक कीटनाशक है। क्या है? इंसेक्टिसाइड्स है। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। डी डी टी जो है एक कीटनाशी है। नेक्स्ट है source of soil pollution is, मृदा प्रदूषण के स्रोत हैं। तो यहाँ पर लुगदी तथा कागज मिल, तेल शोधक कारखाने, ऊर्जा तथा ताप संयंत्र, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डी वाला, ऑल ऑफ the above यानी कि उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है इंदिरा प्रियदर्शनी प्रियदर्शनी वृक्ष मित्र पुरस्कार अवार्डेड वाज स्टार्टेड इन, यानी कि इंदिरा प्रियदर्शी वृक्ष मित्र पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ था, ये आपको बताना है। तो ये हुआ था 1986 में। कब हुआ था? 1986 में। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। कौन सा करेक्ट हो जाएगा? Option A. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है Indira Gandhi environment award was start, Indira Gandhi पर्यावरण पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ था? तो ये आपका हुआ था 1987 में। कब हुआ था?
1987 में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है national environment awareness campaign was started in, राष्ट्रीय पर्यावरण जागरूकता अभियान कब प्रारंभ हुआ था? तो ये कब प्रारंभ हुआ था? तो ये आपका प्रारंभ हुआ था 1986 में, 1986 में। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका जो करेक्ट हो जाएगा वो ए वाला करेक्ट हो जाएगा, 1986। नेक्स्ट है in green fuel in green fuels scheme, यानी कि हरित ईंधन योजना में। तो यहाँ पर lead is absent in petrol, lead is present in petrol, petrol में सीसा अनुपस्थित रहता है, पेट्रोल में सीसा उपस्थित रहता है। ए एंड बी बहुत, ए और बी दोनों। और इसके बाद यहाँ पर है नन ऑफ दी, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो आपका 26 का जो राइट आंसर वो हो जाएगा पेट्रोल में सीसा अनुपस्थित रहता है। ऑप्शन यहाँ पर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है फोर what, तो यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन था नेक्स्ट हमारा for what among the following letter T stands for D D T, यानी कि डी डी टी में जो है आपका टी का मतलब क्या है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर टी का मतलब है ट्राईक्लोरोएथेन, क्या है? ट्राईक्लोरोएथेन। ऑप्शन यहाँ पर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। जो आपका डी डी टी जो कीटनाशक होता है उसमें हमसे डी का मतलब पूछा गया है, तो टी का मतलब क्या होता है? ट्राईक्लोरोइथेन होता है। नेक्स्ट है unit of measurement of noise is, शोर के मापने की इकाई है। तो शोर के मापने की इकाई होती है डेसीबल, क्या होती है? डेसीबल, यानी कि डीबी। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है when was national environment fellowship started, राष्ट्रीय पर्यावरण फेलोशिप कब प्रारंभ हुआ था? तो राष्ट्रीय पर्यावरण जो फेलोशिप है वो कब प्रारंभ हुआ था? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1996। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आई ई ई पी, यानी कि आई ई ई पी का आपको फुल फॉर्म बताना है। तो यहाँ पर इसका फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा international environmental educational programme, international environmental education programme. तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन आपका 31, example of omnivorous animals are. यहाँ पर आपको एग्जाम्पल बताने हैं। तो यहाँ पर जो ओमनीवोरस है वो है मानव, क्या है? मानव, यानी कि जो आपका व्यक्ति है वो सर्वाहारी, यानी कि वो मांस भी खा लेता है और सब्जी वगैरह भी खा लेता है। इसके बाद नेक्स्ट है एग्जाम्पल ऑफ कार्निवोरस, मारा मांसाहारी जंतु का उदाहरण है।
तो यहाँ पर शेर जो बाघ हैं ये दोनों मांसाहारी हैं, तो इसलिए ऑप्शन यहाँ पर आपका डी वाला करेक्ट हो जाएगा, बी और सी दोनों। क्या हो जाएगा? बी और सी दोनों। नेक्स्ट है शाकाहारी जंतु का उदाहरण है। तो यहाँ पर जो शाकाहारी जंतु है वो ही हिरण है। क्या है? हिरण है, क्योंकि हिरण जो है वो घास फूस खाती है। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है नंबर ऑफ कंज्यूमर्स आर, उपभोक्ता की संख्या है, ये आपको बतानी है। तो उपभोक्ता की संख्या कितनी है? तो उपभोक्ता की संख्या चार है। कितनी है? चार है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका जो है सी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है types of components of environments are, पर्यावरण के घटकों के प्रकार हैं। तो यहाँ पर जैविक, अजैविक, ए और बी दोनों और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पर जैविक अजैविक दोनों, यानी कि ऑप्शन सी ए और बी दोनों। नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ इन्वायरमेंट आर, यानी कि पर्यावरण के प्रकार हैं। प्राकृतिक पर्यावरण, मानव निर्मित पर्यावरण, सामाजिक पर्यावरण, उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा उपर्युक्त सभी, all of the above, option D आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है international environment day is observe every year, विश्व पर्यावरण दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। तो विश्व पर्यावरण जो दिवस है प्रतिवर्ष पाँच जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? पाँच जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट है national population day is observed every year, यानी कि राष्ट्रीय जनसंख्या दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय जनसंख्या जो दिवस है वो प्रतिवर्ष ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है Rajiv Gandhi environment award was started, Rajiv Gandhi पर्यावरण पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ था? तो राष्ट्रवाद जो राष्ट्र राजीव गांधी पर्यावरण पुरस्कार था वो 1992 में शुरू हुआ था, लेकिन यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पर करेक्ट हम लोग 1993 कर लेंगे। क्या कर लेंगे? 1993। नेक्स्ट है महावृक्ष अवार्ड, यानी कि महावृक्ष पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ था? तो महावृक्ष जो पुरस्कार था वो 1993 में शुरू हुआ था। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा 1993 में। नेक्स्ट है earth day is observed every year on, यानी कि पृथ्वी दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। तो यहाँ पर जो पृथ्वी दिवस है वो प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 22 अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट है in which year was national wasteland development board established, राष्ट्रीय बंजर भूमि विकास बोर्ड की स्थापना कब हुई? तो ये आपकी हुई थी 1985 में। कब हुई थी? 1985 में। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका ए वाला करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट है eco club was started in, यानी कि पारिस्थितिकी क्लब कब प्रारंभ हुआ था? तो ये जो पारिस्थितिकी क्लब है वो आपका कब प्रारंभ हुआ था? तो ये आप लोगों का प्रारंभ हुआ था, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका नन ऑफ दी एबव, क्योंकि ये स्टार्ट हुआ था 2001 में, शुरू हुआ था। कब हुआ था? 2001 में। तो यहाँ पर आंसर जो आपका डी वाला करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है सेंट्रल गंगा अथॉरिटी यानी कि केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना कब हुई थी? तो ये कब हुई थी? ये हुई थी 1985 में। कब हुई थी? 1985 में। तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है विश्व वन दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जो वन दिवस है वो 21 जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 21 जून को मनाया जाता है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पर्यावरण विभाग की स्थापना कब हुई? तो भारत में पर्यावरण विभाग की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी 1 नवंबर 1980 को की गई थी। कब की गई थी? 1 नवंबर 1980 को की गई थी। नेक्स्ट है आपका the author of man and it and his work is, man and his works के लेखक हैं, ये आपको बताना है। तो इसके लेखक हैं आपके एंड्रयू हर एंड्रयू जॉन हर्बर्ट्स, लेकिन इसके यहाँ पर आपको कोई भी ऑप्शन नहीं दिया गया, इसलिए हम लोग इसको छोड़ देते हैं। नेक्स्ट है नेचर और इन्वायरमेंट यानी पर्यावरण की प्रकृति है। तो यहाँ पर पर्यावरण की जो प्रकृति है वो आपको बतानी है। तो मल्टी डिसिप्लिनरी यानी कि बहुविषयक, इंटरडिसिप्लिनरी यानी कि अंतःविषयक। ऑप्शन यहाँ पर सी आपका करेक्ट हो जाएगा, सी ए और बी दोनों यानी कि ए और बी दोनों। नेक्स्ट है in English the word environment has been derived from which. अंग्रेजी में इन्वायरमेंट शब्द किससे लिया गया है? तो अंग्रेजी में जो इन्वायरमेंट शब्द है वो किससे लिया गया है? इन्वायरन से लिया गया। किससे लिया गया है? इन्वायरन से लिया गया है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो आपका करेक्ट होगा वो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है इन्वायरमेंट इज फॉर्म्ड बाय यानी कि पर्यावरण निर्मित होता है। तो पर्यावरण निर्मित होता है जैविक घटकों से, भूआकृतिक घटकों से, अजैविक घटकों से, उपरोक्त सभी से। जो आपका पर्यावरण होता है वो निर्मित होता है उपरोक्त सभी से। ऑप्शन डी आपका यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने 50 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं और जो आपके 50 क्वेश्चन हैं उसको हम लोग अगले वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ऐसी ही वीडियो के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।